तो स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों ये वीडियो बनाना बहुत ही खास, क्योंकि इसमें हम लोग बात करने वाले गन के अटैचमेंट के बारे में। गन के अटैचमेंट मतलब हो गया दोस्तों foregrip, stock हो गया आपका, muzzle हो गया, silencer, स्कोप, ये सब के बारे में बात करते हैं। तो चलिए चलते हैं ट्रेनिंग रूम की तरफ। तो दोस्तों किसी भी गन को चलाने से पहले उसके बारे में जानना बहुत ही ज़रूरी होता है। अब गन चलाते जाइएगा चलाते जाइएगा, उसके बारे में आपको पता ही नहीं है तो दोस्तों कुछ फ़ायदा ही नहीं है। तो मैंने उसको कैसे बेहतरीन बनाना है इस चीज़ को जानना बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों। तो इसी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं हम लोग। तो चलिए चलते हैं ट्रेनिंग रूम। तो पहुंच गए हम लोग ट्रेनिंग रूम दोस्तों। तो हम लोग के पास है एक M P forty S M G gun वाला। तो चलिए शुरू करते हैं। तो एक जाते हैं हम लोग इस वेपन stock पे। तो हम लोग एक एस एम जी का गन उठाते हैं, वो तो पहले से ही है, और एक ए आर वाला स्कार ले लेते हैं। तो चलिए अब बिना अटैचमेंट का दिखाते हैं आप लोग को कैसे गोली छीतरेगा। तो ये देख रहे हैं दोस्तों, चूँकि ये Headshot तो हम निशाना एक जगह लग रहा है, तो गौर से देखिएगा तो गोली छितर रहा है दोस्तों। मतलब कि गोली छितरते ही जाएगा जब तक आपके पास इसको चलाने के लिए बेहतरीन से अटैचमेंट आपके पास नहीं होगा तो आप इसको चला तो लेंगे, लेकिन गोली बहुत इधर उधर रिक्वायर करने लगेगा, मतलब कि गोली निशाना से चूक जाएगा इधर उधर। अगर गौर से देखिएगा तो ये कुछ गोली स्प्रेड कर रहा है, छितर रहा है। अब देखिए दूसरा गन लेके चलते हैं, स्कोप से पहले देखते हैं दोस्तों। स्कोप से आपको पता चल जाए कि कैसे गोली छितरता है बिना अटैचमेंट का। दोस्तों अगर गौर से देखिएगा तो पता चल जा रहा है कि गोली छितर रहा है बहुत टाइप से। एस एम जी का वो ये एम पी फोर्टी वैसे ज़्यादा रिक्वायर नहीं करता है, लेकिन बिना अटैचमेंट के ये भी ज़्यादा नहीं है, लेकिन छितरता तो ये भी है दोस्तों। तो मतलब कि घूम फिर के बात किया जाए तो किसी भी गन को चलाने से पहले उसके बारे में जानना बहुत ही ज़रूरी है और उसके अटैचमेंट के। तो एम पी फोर्टी में दोस्तों होता है आपका stock होता है, foregrip होता है, मैगजीन होता है, लेकिन silencer नहीं होता है, स्कोप नहीं होता है। तो ये सबको ये सब जानना बहुत ज़रूरी है। यू एम पी और स्कार ले लेते हैं, स्कार को छोड़ के ए के एम ले लेते हैं। कहाँ गया ए के एम भाई? भाई ओ भाई अबे ऊपर है। दोस्तों मिल गया ए के एम, ए के एम और U M P. U M P का रिक्वायर दोस्तों एस एम जी में अगर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा रिक्वायर इसी का होता है। वैसे ए के एम का भी रिक्वायर है, लेकिन ये अटैचमेंट से आपका एकदम ओ पी गन बन जाता है। तो अगर गौर से देखा जाए तो ये देखिए बहुत सारा गोली छितर रहा है, मतलब कि स्प्रेड कर रहा है। तो ये सबको स्प्रेड करने से दोस्तों आपका मैगजीन तो गोली का कैपेसिटी बढ़ाता है, गोली को छितरने से रोकता है। तो आपका foregrip और stock, जी हाँ दोस्तों, stock आपका गोली को वाइब्रेशन का रोकता है और foregrip आपका जो muzzle से निकलता है ना गोली, उसको छितरने से रोकता है। तो घूम फिर के अगर फिर से बात किया जाए तो इस सबको चलाने से पहले जितना लेवल हायर लेवल का आप अटैचमेंट लगाइएगा, foregrip, stock या फिर स्कोप वगैरह वगैरह muzzle, तो ये ओपी हो जाता है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग लगाते हैं stock लगाते stock लगाते हैं। stock का काम तो जानते ही हैं, बंदूक को वाइब्रेट होने से कम करता है, foregrip गोली को छितरने से रोकता है, और मैगजीन तो आपका गोली कैपेसिटी बढ़ाता है। silencer तो ये ये भी ओपी चीज़ है, लेकिन muzzle भी है, muzzle डैमेज बढ़ाता है। दूर से आप मारिएगा तो ये डैमेज बढ़ाएगा। जितना हायर लेवल का लगाइएगा उतना बेहतरीन होगा।
तो हायर लेवल का तो शुरू में नहीं मिलता है, तो ये सब कोशिश कीजिएगा कि जो मिले उसी से ही बाद बाद में हायर का मिलता है तो उसे को लगाइएगा। अब देखते हैं यहाँ पर, देखिए दोस्तों अगर गौर कीजिएगा तो अभी गोली का स्प्रेड कम हो गया है, रिक्वायर अभी कम है, गौर से देखिएगा तो ही पता चलेगा। जो कि हम लोग जब फील्ड पे उतरते हैं तो गोली मारते समय हम लोग होश वोश सब खो जाते हैं, बस गोली चलाने में ही ध्यान देते हैं, गोली छितर है कि क्या हो रहा है वो नहीं देखते हैं। देखिए यूएमपी का भी देखिएगा तो गौर से इसका गोली अभी कम छितर रहा है दोस्तों। तो चलिए देखते हैं, ये देखिए ये शॉट तो लग रहा है अच्छा अच्छा, मतलब कि अच्छा दुश्मन को अच्छा एंगेज करने के लिए इसको रिकॉइल को समझना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आप गोली उसको मारते ही जा रहे हैं मारते ही जा रहे हैं तो फिर दिक्कत हो जाएगा। आप उसको हज़ारों गोली मारिएगा लगेगा ही नहीं गोली इधर उधर, तो फिर क्या फ़ायदा दोस्तों। इसलिए मतलब दुश्मन को मारिएगा तो उसको देखिए भी कि गोली कहाँ जा रहा है, बस मार रहे मार रहा है ऐसा नहीं होना चाहिए। ऐसे में आप ही का लॉस है, बस गोली उसको लगेगा नहीं, वो आपको Headshot दे देगा पटाख से, आप चल जाइएगा। अब स्कार ले लेते हैं और एम पी फोर्टी ले लेते हैं दोस्तों। तो हम लोग ले लिए हैं स्कार, हाँ स्कार ले लिए अभी। तो चलिए शायद से हम लोग एम पी फोर्टी में कुछ छोड़ रहे हैं, हाँ stock नहीं लगाए हैं एम पी फोर्टी में, तो चलिए लगाते हैं stock. Stock का तो काम पहले ही बता दिए, ये गोल ये बंदूक का वाइब्रेट को रोकता है दोस्तों। तो चलिए अब लगा लिए हम लोग, तो अब ट्राई करते हैं इसका क्या होता है। हम्म, अगर देखिए स्कार में तो अभी रिक्वायर कम हो रहा है, ये कम गोली छितर रहा है दोस्तों। गौर से देखने से ही पता चलेगा। ये देखिए स्कोप से दिखाते हैं, ये देखिए ओके ओके, ये देखिए Headshot, ये तो निशाना ही था, कोई बात नहीं है। तो ये देखिए ये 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 एकदम बढ़िया ओपी चल रहा है अभी, एकदम ओपी भाई भाई। मतलब गोली चलेगा बढ़िया अगर अटैचमेंट रहेगा अच्छा अच्छा तो ये, लेकिन हमेशा अटैचमेंट तो नहीं मिलेगा, तो ढूंढने का कोशिश किया जाए। और हमेशा लेवल थ्री का मिलेगा ऐसा तो बात नहीं है, तो हायर लेवल से स्टार्ट तो नहीं हो सकता, लोअर लेवल से ही होगा, लेकिन कभी-कभी जो बाउंटी में मिल जाता है दोस्तों। तो ये सब ये देखिएगा तो ये बढ़िया ही है अभी तो, क्या बोले, एम पी फोर्टी चल रहा है बेहतरीन ढंग से। गोली का निशाना को देखिएगा, गोली अगर स्प्रेड कर, कर रहा है तो थोड़ा सा मूवमेंट को अपना ले लीजिए वापस से। तो दोस्तों इतना ही था आज के वीडियो में। तो दोस्तों हमेशा तो अटैचमेंट नहीं मिलता है, तो बिना अटैचमेंट के भी गोली का रिक्वायर को कैसे कम करना है तो इसके बारे में दोस्तों हम लोग अगला वीडियो में बात करते हैं। अगर आप लोग इसके बारे में जानना चाहते हैं तो कमेंट करें दोस्तों, और वीडियो कैसा लगा बताएं दोस्तों। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं कल।